साल पहले क्या नहीं कि बंठा चाहे बौना बोलता था तो हमको लगता था कि वो इसको बहुत जाके पीटे चाहे गाली भी देते थे चाहे ईंटा गिट्टी पत्थर जो होता है वो चला देते थे चला हम तो पहले इससे पहले वार्ड सदस्य का चुनाव भी लड़ चुके हैं।
लगता था एकदम गाली दे दिया आपको। चुनाव लड़ चुके हैं आप।
हाँ।
अच्छा शादी से खुश हैं?
जी बहुत खुश है।
बहुत खुश हैं। सुनने में आता है व्लॉगिंग वगैरह भी करती हैं।
जी।
अच्छा एक चीज़ बताइए, आपके जो माता पिता थे उनकी भी हाइट आपकी इतनी थी या वो सामान्य थे? तो क्या लगता है कि बाल बच्चे कैसे होंगे?
और भगवान ऊपर वाला का देन है आप कैसे होंगे तो नहीं बता सकते हैं।
मन क्या है, मन है कि लंबे बच्चे हों?
लंबे होगा तो और अच्छा बात है कि मतलब मेरा नहीं ऐसा भी कोई परेशानी नहीं है।
आपके भी इतने होंगे तो कोई परेशानी नहीं है वैसा।
आप
सड़क पे चलते अगर आपको कोई बौना दिख जाए तो शायद आपको लगता होगा कि इसकी ज़िंदगी काफ़ी कठिन है। वाकई मायने में एक बौने की ज़िंदगी बहुत कठिन है। हम जैसे आम लोगों के बीच अगर किसी बौने को देखें तो उनके लिए रहन सहन की जो तौर तरीके हैं वो काफ़ी ज़्यादा बदल जाते हैं। लेकिन अभी हमारे साथ योगेंद्र जी हैं और उनकी पत्नी हैं, दोनों लोग यहाँ पर हैं और काफ़ी खुशी से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। काफ़ी हंसी खुशी से दोनों रहते हैं। इनकी कहानी जानते हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। जब इनकी शादी हुई थी वो तमाम चीज़ें आज जानते हैं इनसे और आपको भी सुनाते हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम योगेंद्र कुमार है।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम पूजा कुमारी।
योगेंद्र और पूजा की प्रेम कहानी काफ़ी अनोखी सुनने को इंटरनेट पे मिलती है। आज उसी कहानी को आपको सुनाएंगे। योगेंद्र जी, एक चीज़ बताइए, उम्र कितनी है और आपकी और आपकी पत्नी की?
मेरे मेरा उम्र अट्ठाईस साल और मेरी पत्नी का उम्र इक्कीस साल है।
मतलब कि सात साल का डिफरेंस है।
जी।
अच्छा एक चीज़ बताइए, आपके पूरे गांव में, आपके पूरे समाज में मुझे नहीं लगता है कि आपके इतने छोटी लड़की आपको मिल रही होगी, क्योंकि बहुत ही कॉमन चीज़ ये नहीं है, बहुत कठिनाई से एक बौने इंसान को देखा जाता है।
जी। बहुत जी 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 सही बात।
अच्छा, पहले के ज़माने में, मतलब पहले जब आप एक नॉर्मल जीवन जी रहे होंगे, आजकल तो खूब वायरल हैं आप इंटरनेट पे, एक नॉर्मल जीवन जी रहे हैं तो उस समय में और पहले के हिसाब में, पहले कोई बौना बोलता होगा तो पहले तो बहुत गुस्सा आता होगा,
जी। बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा गुस्सा आता था उस समय। आठ हाँ आठ साल आठ साल दस साल पहले क्या नहीं कि बंठा चाहे बौना बोलता था तो हमको लगता था कि वो इसको बहुत जाके पीटे चाहे गाली भी देते थे चाहे ईंटा गिट्टी पत्थर जो होता है वो चला देते थे उस समय।
मन कर रहा है मर्डर वर्डर कर लगता था एकदम गाली दे दिया आपको, चला देते थे। नहीं अब मज़ा आता है।
हाँ।
अब
हाँ अब उतना परेशानी नहीं है अब ठीक है।
अब बोलिए भाई, हम अपने में ही खास हैं।
हाँ।
शादी कब हुआ योगेंद्र जी?
वही बीस नवंबर दो हज़ार बाईस को हुआ था।
20 नवंबर 2022 में, करीबन एक साल हो जाएगा कुछ समय में,
जी। हम वही अभी अभी साढ़े नौ महीना हुआ लगभग।
साढ़े नौ महीना हुआ है।
हम्म।
अच्छा योगेंद्र जी, शादी कैसे हुआ, कैसे इनसे मुलाकात हुई, कहाँ से हैं ये?
नहीं ये तो बगले से है सीतामढ़ी लोहिया नगर मेला रोड वार्ड नंबर बीस से है।
अच्छा, सीतामढ़ी। तो कैसे पता चला इनके बारे में?
हमको नहीं पता चला हम तो पहले इससे पहले वार्ड सदस्य का चुनाव भी लड़ चुके हैं।
चुनाव लड़ चुके हैं आप, मतलब कि ये इनका हाइट कितना है आपका?
हाँ। मेरा तीन फीट है।
इनके हाइट पे मत जाइएगा, ये भले ही तीन फीट के हैं लेकिन सात आठ फीट के लोगों को भी हराने का हौसला रखते हैं। तो चुनाव लड़े थे, जीते या हारे?
नहीं दो वोट से हार गए हार गए।
दो ही वोट से हारे थे।
हाँ दो वोट से हार गए।
तो दो वोट तो अच्छे, परिवार ज़्यादा बड़ा रखते अगर बाल बच्चे होते उस समय में ये रहती तो ये वोट दे के जिता देती।
अच्छा कोई बात नहीं तभी भी हौसला बुलंद है, तभी भी हौसला बुलंद।
अगले बार ट्राई करेंगे। हाँ तो फिर कैसे इनसे मुलाकात हुई?
वही मैं तो जनता को काम के लेकर के सुबह सुबह जा रहे थे सीतामढ़ी जिला मुख्यालय के रास्ते।
अच्छा।
तो वहीं पर एक चार चक्का ड्राइवर साहब अपना गाड़ी लगाकर गाड़ी में बैठे बैठे हुए थे तो उसका नज़र हमारे ऊपर पड़ा तो वो आवाज़ तीन चार बार दिए। तब देने के बाद हम फिर पीछे मुड़ के देखे तो वो बुलाया तो उसके बाद फिर उसके पास गए तो वही बोला कि छोटू से शादी कीजिएगा।
अच्छा। हम्म।
तीन चार बार बोला वो आदमी तो उस आदमी पर हम विश्वास इसलिए नहीं किए कि सीतामढ़ी में जितना भी प्रखंड हो या पंचायत हो, सारे के सारे लोग जिला मुख्यालय के पास कोर्ट कचहरी है, सारा व्यवस्था वहाँ तो वहाँ आना जाना लगा रहता तो हम भी वहीं पहले रहते थे, सुबह जाते थे दस बजे, शाम को तो चार पाँच बजे आते थे।
हम्म। अच्छा।
तो जितना लोग आते थे, सभी लोग कहते थे, योगेंद्र शादी कीजिएगा, योगेंद्र शादी जी, और हाँ योगेंद्र शादी कीजिएगा।
अच्छा। अच्छा मतलब लोग मज़ाक उड़ाते थे।
फ़ोटो दे दीजिए तो फ़ोटो भी वैसा ही दस बीस फ़ोटो लेता था और सब प्रतिदिन सभी लोग मतलब कान पक गया था वो वो सारे लोग को बात सुनते सुनते।
अच्छा।
इसलिए उस ड्राइवर साहब पर हम, हमको विश्वास नहीं हुआ।
अच्छा।
तो विश्वास होते हुए भी नहीं हुआ, इसके बाद फिर हम अपना दिल को छोटा किए और ड्राइवर साहब को फ़ोटो दे दिए, मोबाइल में खींच लिया अपना फ़ोटो।
मोबाइल में अपने आपका फ़ोटो क्लिक कर लिए।
जी, क्लिक।
फिर इनसे मुलाकात कैसे करवाए ड्राइवर साहब?
तो फिर क्लिक हुआ तो वही ए, एक डेढ़ महीना के बाद फिर क्या हुआ कि मेरे घर पे हम नहीं थे, वही सुबह दस बजे के टाइम में हम वही डुमरा कोर्ट कचहरी चले गए थे। तो वही सुबह के टाइम में दस बजे दस बजे नहीं, वही शाम शाम के टाइम था दो तीन बजे।
हम्म।
तो वही क्या हुआ कि उस, उसके बाद पूजा जी को पापा को वो फ़ोटो दिखाए।
जी।
दिखाने के बाद जो ड्राइवर था उसका गांव डुमरे प्रखंड में गोसाईपुर गांव में सुरेंद्र जी नाम है उसका, और मेरे गांव के रामपुर परोरी गांव का पछियारी गांव का रजनीश सिंह है। मेरे शादी में दो बिचमानी है।
अच्छा।
जी, दो बिचमानी है। तो मेरे पछियारी गांव के जो रजनीश सिंह है वो व्यक्ति और वो दोनों व्यक्ति पूजा जी के पापा बोले कि ठीक है जाइए आप लड़का के घर और लड़का को घर द्वार देख करके आइए।
अच्छा।
जब वो व्यक्ति आए मेरे घर पर तो हम नहीं थे उस टाइम, नहीं था, नहीं नहीं थे।
अच्छा।
तो उसके बाद सामने सामने वाली एक सिस्टर है तो वो बोले कि घर पर कोई आदमी नहीं, तो वो बोले कि नहीं है, योगेंद्र भैया चले गए हैं डुमरा कोर्ट कचहरी। उनके मम्मी पापा कहाँ हैं? तो मम्मी पापा भी कहीं गए होंगे काम धंधा में।
अच्छा।
तो उसके बाद बोले ठीक है एक नंबर दे रहे हैं, नंबर कॉपी पर लिख देते हैं, योगेंद्र जी आएंगे ना तो उसको दे दीजिएगा नंबर, हमसे बोलिएगा बात करें। तो वही हम बात किए, जब टाइम शाम के टाइम में आया तो डायरेक्ट जब भी हमको आप आज सुनाइए सिस्टर घर के सामने तो नंबर दिए, तो डायरेक्ट हम लगाए, बोले हेलो कौन, तो बोले कि योगेंद्र जी हम रजनीश सिंह बोले आपके गांव गांव से है, पछियारी गांव से, रामपुर पुर पछियारी गांव से।
हम्म।
तो बोला, तो हम बोले हाँ भाई जी बोलिए ना क्या काम है, तो बोले कि हम आपके घर पे रिश्ता लेके गए थे।
अच्छा आपका रिश्ता सुने होंगे तो खुशी मिली होगी।
हाँ, तो हम तभी भी तब फिफ्टी परसेंट तब हमको विश्वास लगा कि हमको लग रहा है कि वहीं पर कोई ड्राइवर साहब होगा। तब जा कर के हम बोले कैसा रिश्ता भैया? तो बोला कि शादी का।
हाँ।
तब बोले ठीक है शादी का रिश्ता है तो अगर लड़की का फ़ोटो है तो हमारे व्हाट्सएप पर भेजिए। तो बोला हाँ है, हम मंगवा रहे हैं।
हाँ।
तो मंगवाने के बाद क्या हुआ कि हमारे मोबाइल पर भेज दिए। तब
तो आपको जान में जान आ गया होगा कि भाई चलिए मिल गई जीवन संगिनी मिल गई।
हाँ तो वही फिफ्टी परसेंट विश्वास हुआ ये दोनों ड्राइवर साहब पर।
हाँ।
उसके बाद फिर आए घर पर तो अपने मम्मी को और भाईजू भाई जी को, भैया मतलब भतीजा भतीजी, दीदी, जीजा, भांजा भांजी जितना भी सभी लोग को दिखाएँ, सभी लोग को पसंद हुआ। पसंद होने के बाद फिर उसको बिचमानी को जो मेरे शादी का हुआ था उसको टाइम दिया गया। तो टाइम देने के बाद वही जानकी स्थान सभी लोग को बुलाया गया। हम भी लोग इधर से गए, आमने सामने सभी का देखा देखी हुआ और बात विचार भी हुआ।
तो यहाँ पर शादी हुई। अच्छा शादी से खुश हैं?
जी बहुत खुश है।
बहुत खुश हैं। सुनने में आता है व्लॉगिंग वगैरह भी करती हैं।
जी।
अच्छा एक चीज़ बताइए, आपके जो माता पिता थे उनकी भी हाइट आपकी इतनी थी या वो सामान्य थे?
लंबे हैं सब।
सब लंबे हैं।
जी।
तो घर में तो ऐसे आस पड़ोस के लोग को लोग बहुत ज़्यादा परेशान करते होंगे, पहले ताना मारते होंगे, आपको बहुत चिढ़ाते होंगे पहले? चिढ़ाते थे?
बच्चे लोग स्कूल जाते थे तो चिढ़ाते थे।
अच्छा स्कूल जाती थी तो बच्चे लोग काफ़ी चिढ़ाते थे। कहाँ तक पढ़ी हैं आप?
जी। नाइन तक।
नाइन्थ तक।
जी।
नाइन्थ के बाद पढ़ाई क्यों छोड़ दी आपने?
तबीयत खराब हो गया था इसलिए छोड़ दिए।
तबीयत खराब। वहाँ पर लोग चिढ़ाते थे इसलिए तो नहीं छोड़ दी?
नहीं वो बात नहीं था।
तबीयत खराब हो गया था इसलिए छोड़ दी। ये देखिए, ये जोड़ी काफ़ी ज़्यादा सामान्य नहीं है, लेकिन शायद इन्हें देखने के बाद आप लोगों को लगेगा कि दुनिया में कुछ भी नामुमकिन नहीं है। कहाँ योगेंद्र जी परेशान थे कि इनकी शादी होगी या नहीं, लेकिन अब जाकर के इन्हें इनकी पत्नी मिल गई। भाभी जी गर्भवती है, ये भी बात आज सामने आई है। तो क्या अब तो गृहस्थ हो गए हैं, बाल बच्चे होंगे, तो क्या लगता है कि बाल बच्चे कैसे होंगे?
और भगवान ऊपर वाला का देन है, आप कैसे होंगे तो नहीं बता सकते हैं।
मन क्या है, मन है कि लंबे बच्चे हों?
लंबे होगा तो और अच्छा बात है कि मतलब मेरा नहीं, ऐसा भी कोई परेशानी नहीं है, भगवान का देन है, ऊपर वाला का देन है।
आपके भी इतने होंगे तो कोई परेशानी नहीं है वैसा। हाँ, आप चाहते हैं कि आपके बच्चे सामान्य जीवन जिए।
जी। जी, सामान्य जीवन जी, अच्छे से अपना।
ये पिता हैं और शायद योगेंद्र जी ने कभी सोचा नहीं होगा कि मेरी शादी होगी, मैं भी आम लोगों की तरह गृहस्थ जीवन में रहूंगा, लेकिन पूजा जी इनके जीवन में एक अवतार की तरह आई। पूजा जी इनके जीवन में उस वक्त आ गई जब योगेंद्र जी को बहुत ज़्यादा इनकी तलाश थी, और अब ये पिता और माता बनने जा रहे हैं। भगवान से यही दुआ है कि इनके बच्चे जो हैं इनके कहे अनुसार सामान्य हों और काफ़ी लंबे हों। बाकी क्या सोचते हैं योगेंद्र जी के बारे में और पूजा जी के बारे में, कॉमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें।